नमस्कार दोस्तों, welcome to DS education. स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल ds education में। मैं हूं Dinesh Sahu और दोस्तों हम अध्ययन कर रहे हैं modern history का या फिर आधुनिक इतिहास का। तो दोस्तों हमारी आधुनिक इतिहास की इस सीरीज़ में आज हमारा लेक्चर रहेगा डचों का आगमन या फिर Advent of Dutch, है ना। जब डच भारत आए, इससे पहले हमने पुर्तगालियों के बारे में पढ़ा था, है ना, और उसके पहले हमने देखा था कि आखिर क्या कारण थे कि बड़ी मात्रा में जो यूरोपीय कंपनियां थी, है ना, इनका भारत में आगमन स्टार्ट हुआ। ठीक है, तो ये इस सीरीज़ में हमारा आज का थर्ड लेक्चर है ना, डचों का आगमन। इसके पहले दो लेक्चर हमने ऑलरेडी कंप्लीट कर लिए हैं। यदि आपने प्रीवियस वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जा कर के देख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक, है ना, डचों का आगमन। देखिए सबसे पहले हम समझ लेते हैं आखिर डच थे कौन, है ना। डच थोड़ा मैं मैप बना के आपको यहाँ पर समझा देता हूँ। देखिए यहाँ पर एक देश है, आप देखेंगे, आप वर्ल्ड मैप, वर्ल्ड जो आपके पास यदि एटलस है ना, तो उसमें जो यूरोप का मैप होगा वो आप देखना है ना। तो यहाँ पे आप देखेंगे एक देश मिलेगा पुर्तगाल, है ना। पुर्तगाल के ऊपर ही आप यहाँ पर एक बड़ा सा देश देखेंगे, है ना। बड़ा तो नहीं है, मतलब जो यूरोपियन देश है उसके कंपैरिजन में काफ़ी बड़ा है ना। तो यहाँ पर एक देश है स्पेन, है ना। यहाँ पे पुर्तगाल है, ये छोटा सा देश है ना, और यहाँ पर क्या है, स्पेन। स्पेन के बाद आप यदि यहाँ पर देखेंगे इस प्रकार से, तो यहाँ पर भी एक काफ़ी बड़ा देश है इस प्रकार से, है ना। इसका नाम है फ्रांस, है ना, फ्रांस। इसकी कैपिटल क्या है, पेरिस है, है ना। फिर आप यहीं पर ऊपर देखेंगे, है ना, तो एक छोटा सा देश है बेल्जियम, बेल्जियम, है ना, है ना, ब्रुसेल्स जिसकी कैपिटल है, ठीक है। और यहाँ पर ही एक ऊपर देश है नीदरलैंड, नीदरलैंड, ठीक है। तो नीदरलैंड के निवासियों को ही क्या बोला जाता है, डच, है ना। तो जो डच थे जो भारत में आए थे, है ना, तो नीदरलैंड के ही निवासी थे। तो नीदरलैंड या फिर हॉलैंड भी इसको बोलते हैं, है ना। नीदरलैंड या हॉलैंड के निवासियों को क्या बोला जाता है, डच बोला जाता है, ठीक है। तो आपको लोकेशन पता चल गई, है ना। यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर ग्रेट ब्रिटेन है, है ना। यहाँ पर आप देखेंगे तो ब्रिटेन है, है ना। यहाँ पर आप देखेंगे इंग्लिश चैनल वगैरह है, यहाँ पर उत्तरी सागर है। इसके अलावा यहाँ पर अंध महासागर या फिर आप अटलांटिक ओशन बोलेंगे, है ना। यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको मिल जाएगा क्या कहते हैं, भूमध्य सागर मिल जाएगा आपको, है ना। यहाँ पर आप देखेंगे नीचे इटली मिल जाएगा, बाकी यूरोपियन देश यहाँ पर है। तो थोड़ा मैंने आपको आइडिया दे दिया कि कहाँ पर नीदरलैंड है और कहाँ से ये डच भारत आए थे, है ना। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो भारत है, यहाँ पर डच लोग आए थे, ठीक है। तो आप मैप में देख सकते हैं। अब इनका पहले हम ईयर देख लेते हैं कब आए थे ये भारत, है ना। तो पंद्रह सौ पंचानवे छियानवे, है ना। कहीं आपको पंचानवे मिल जाएगा, कहीं छियानवे मिल जाएगा, है ना, घबराना नहीं है, पंचानवे छियानवे में, ठीक है। डच, है ना, डच के रूप में जो पहला यात्री था, है ना, अपने पूरे लोगों के साथ आया था, है ना, पंद्रह सौ पंचानवे छियानवे में भारत। इसका नाम क्या था जो पहला यात्री आया था? कार्नेलियस हाउटमैन, ठीक है। पहला डच यात्री था जो भारत आया था पूरे दल के साथ, ठीक है। तो पंद्रह सौ पंचानवे छियानवे में डच, पहला डच यात-, यात्री था कार्नेलियस हाउटमैन, जो कि पूरे अपने दल के साथ भारत आया था, ठीक है। अब देखिए पंद्रह सौ पंचानवे छियानवे में, है ना। अब जब ये डच लोग भारत आए थे तो सीधे ये भारत नहीं गए थे, हालांकि भारत से होते हुए ही गए थे, लेकिन ये पहले गए थे। यहाँ पे मैं आपको बता दूं, जैसे ये इंडिया है, है ना, ये इंडिया है, और यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर इंडोनेशिया एक देश है ना, द्वीप समूह है, द्वीपों का एक समूह है जिसे बोलते हैं इंडोनेशिया, ठीक है। तो जब ये डच भारत आए थे तो इंडिया होते हुए यहाँ के व्यापारियों से मिलते हुए कहाँ गए थे? इंडोनेशिया, ठीक है। और यहीं से इन्होंने अपने व्यापार को स्टार्ट किया था, ठीक है। तो अभी हमने क्या देख लिया, हमने लोकेशन देख ली है ना, नीदरलैंड के निवासी थे डच, है ना। पहला डच यात्री था कार्नेलियस हाउटमैन, जो कि पंद्रह सौ पंचानवे छियानवे में अपने दल के साथ भारत आया था, है ना। अब देखिए अभी हमने पुर्तगालियों को पढ़ लिया है ना। सबसे पहले हमने देखा था पुर्तगाली कब आए थे, सबसे पहले चौदह सौ अंठानवे में, है ना। इसके बाद आज हम पढ़ रहे हैं सेकंड डच, है ना। ये कब आए, करीब सौ साल इन्होंने बढ़िया एक छत्र राज किया है ना, पंद्रह सौ पंचानवे आप लिख लीजिए, ठीक है, डच, है ना। इसके बाद कौन आए थे, तो इसके बाद आए थे अंग्रेज। अंग्रेज अंग्रेज कब आए थे, सोलह सौ में, है ना, सोलह सौ में। मैं थोड़ा आपको बता दूं कि कौन कौन से जो कंपनी थी, है ना, वो कब कब आई थी, ठीक है। अंग्रेज आए थे, अंग्रेज के बाद कौन आए थे, अंग्रेज के बाद आप देखेंगे एक डैनिश, है ना, इसको हमें उतना पढ़ना नहीं है, इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आपको आइडिया होना चाहिए। डैनिश ये सोलह सौ सोलह में आए थे, ठीक है। इसके बाद है फ्रांसीसी, है ना, सोलह सौ चौंसठ में भारत आए थे, ठीक है। और फिर लास्ट में आप देखेंगे स्वीडिश, ठीक है, स्वीडिश ये कब आए थे भारत, तो ये आए थे सत्रह सौ इकतीस में, ठीक है, सत्रह सौ इकतीस में, ठीक है। तो ये इनका क्रम है। देखिए सबसे पहले पुर्तगाली आए, कभी कभी देखिए एग्जाम में ये क्रम पूछ लिया जाता है, तो ये इसलिए मैंने आपको बता दिया कि सबसे पहले पुर्तगाली आए थे, फिर डच आए थे, फिर अंग्रेज आए थे, फिर डैनिश आए थे, फिर फ्रांसीसी आए थे और फिर स्वीडिश आए थे, है ना। इनका ये क्रम है, एग्जामों में पूछ लिया जाता है। अब यहाँ पर एक बात आप समझ लीजिए, देखिए जो डच हैं, है ना, जो डच हैं, ठीक है, और जो अंग्रेज हैं, इसमें थोड़ा बच्चों को कन्फ्यूज़न होता है। कन्फ्यूज़न कहाँ होता है, देखिए जो डच आ तो गए थे पंद्रह सौ पंचानवे छियानवे में ना, लेकिन इनकी जो पहली फैक्ट्री लगाई थी इन्होंने, मतलब सॉरी जब इनकी कंपनी बनी थी, है ना, कंपनी बनी थी इनकी सोलह सौ दो में। बात समझ में आ रही है, डच आ तो गए थे पंद्रह सौ पंचानवे में, लेकिन इनकी कंपनी बनी थी 1602 में, ठीक है। और जो अंग्रेज 1600 में आए थे तो इसी टाइम इनकी कंपनी बन गई थी 1600 में, ठीक है। तो कभी कंपनी का पूछ ले, ठीक है, तो अंग्रेज आ जाएंगे सेकंड में और डच आ जाएंगे थर्ड में। बात समझ में आ रही है? कभी कंपनी का पूछ ले, कंपनी कब बनी है ना, तो सबसे पहले पुर्तगाली आ जाएंगे, है ना, फिर अंग्रेज आ जाएंगे, फिर डच आ जाएंगे तीसरे पे, फिर ये कम हो जाएगा। लेकिन कभी अराइवल पूछ ले यात्रियों के तौर पर तो पुर्तगाली, डच, अंग्रेज, डैनिश, फ्रांसीसी, है ना। कहीं कहीं आपको ये ऊपर नीचे मिलेगा तो आप कंफ्यूज नहीं होना, इसलिए मैंने क्लियर कर दिया है ना। कंपनी बनी थी डच की 1602 में। इतनी बात क्लियर हो गई है ना। तो ये आपको क्रम याद रखना है। तो देखिए पंद्रह सौ पंचानवे छियानवे में पहला डच यात्री आया है ना, कार्नेलियस हाउटमैन, ये नाम भी आप याद रख लेना है ना। इसके बाद <clears throat> मैं ये मैप रफ कर देता हूँ, है ना, नहीं बने रहने देते हैं, अभी हम और चीज़ें समझेंगे यहाँ पर, है ना। देखिए उसके बाद इनके 1602 में, 1602 में इनकी डचों की पहली कंपनी बनी थी, है ना, कंपनी बनी थी। कंपनी का नाम क्या है, मैं ऊपर लिख दूं, यहां पर लिख देता हूं कंपनी का नाम, है ना, वेरिंगदे, वेरिंगदे ओस्ट इंडीसे, ठीक है, ये इनकी कंपनी का नाम था, वेरिंगदे ओस्ट इंडीसे। किनकी कंपनी का नाम था? डचों की, ठीक है। डचों की जब 1602 में कंपनी बनाई गई थी तो उसका नाम था वेरिंगदे ओस्ट इंडीसे, या फिर इसे बोलते थे United East India Company of Netherland, है ना। यहाँ मैं लिख देता हूँ United East India Company of Netherland, ठीक है, ये इसकी कंपनी का नाम था। दोनों नाम आपको याद रखना, वेरिंगदे ओस्ट इंडीसे, है ना, यही नाम था, वीओसी इसको बोलते थे, वीओसी, या फिर United East India Company of Netherland. ये कब बनी थी? 1602 में, जबकि ये आ कब गए थे भारत? पंद्रह सौ पंचानवे छियानवे में, ठीक है। तो ये दो चीज़ें थोड़ा आपको याद रखना है, कंपनी इनकी बाद में बनी थी, है ना, पहले सिर्फ प्रारंभिक तौर पर व्यापार कर रहे थे। देखिए अब थोड़ी कहानी हम समझ लेते हैं कि ये आखिर यहाँ पे भारत क्यों आए, है ना। देखिए ये आपको जो स्पेन देश दिख रहा है ना, तो जैसे ये पुर्तगाल, मैंने जब पुर्तगालियों के बारे में पढ़ा रहा था तो मैंने उसके उनके पतन के कारण में भी बताया था कि पुर्तगाल पे स्पेन का मतलब स्पेन ने अधिग्रहण कर लिया था ना, पुर्तगाल इनके अंडर आ गया था। उसी प्रकार से स्पेन के अंडर कौन था? नीदरलैंड, है ना। नीदरलैंड तो जो था स्पेन के अंतर्गत ही था, है ना, इसके अंडरगत अंतर्गत ही था। जब पंद्रह सौ इक्यासी में, है ना, पंद्रह सौ इक्यासी में नीदरलैंड आज़ाद हुआ, है ना, स्पेन से, ठीक है। जब नीदरलैंड पंद्रह सौ इक्यासी में आज़ाद हुआ स्पेन से, ठीक है, तो इसने क्या किया, व्यापार करना स्टार्ट किया। पर प्रारंभिक तौर पर इसके पास बहुत ज़्यादा पैसा नहीं था, कैपिटल नहीं था, है ना। तो इसने क्या किया नीदरलैंड ने, है ना, देखिए पुर्तगालियों का तो, अ, पहले से ही व्यापार चल रहा था भारत के साथ, है ना। तो ये क्या करते थे, भारत से मसाले लाते थे, फिर सप्लाई करते थे पूरे यूरोप में, है ना। तो, अ, नीदरलैंड या फिर डच थे जो, है ना, ये क्या करते थे, अ, पुर्तगाल से मसाले लेते थे, है ना, यहाँ से लेते थे और फिर पूरे यूरोप में सप्लाई करते थे, ठीक है, पूरे यू-, अ, यूरोप में सप्लाई करते थे। इस प्रकार से जो डच थे या फिर नीदरलैंड, अ, के लोग थे, बढ़िया से पैसे कमा रहे थे, ठीक ठाक पैसा क-, अ, कमा रहे थे, ना। देखिए ये चूँकि अभी अभी आज़ाद हुए थे ना, तो अपने आप को, अ, स्ट्रॉन्ग कर रहे थे ना, अपनी नेवी को स्ट्रॉन्ग करने में लगे हुए थे। ये चाहते थे डच कि हम सीधे से सीधे भारत के साथ व्यापार करें, है ना। जैसे क्योंकि वो देख रहे थे कि पुर्तगाल अच्छा खासा मुनाफा कमा रहा है भारत के साथ व्यापार करके, लेकिन उनको ये भी पता था कि जो पुर्तगाल की नेवी है, है ना, पुर्तगाल की नेवी ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। तो इस प्रकार से ये धीरे धीरे जो नीदरलैंड या फिर डच थे, है ना, अपनी नेवी को स्ट्रॉन्ग कर रहे थे ताकि वो भारत के साथ व्यापार कर सकें। और उनको ये बात अच्छे से पता थी कि जब वो भारत के साथ व्यापार करने जाएंगे तो उनको पुर्तगालियों का सामना करना पड़ेगा, इसलिए वो अपनी नेवी को स्ट्रॉन्ग कर रहे थे, ठीक है। तो प्रारंभिक तौर पर उसने, अ, पुर्तगालियों से ही सामान या फिर मसाले लेकर यू-, यहाँ पे यूरोप में सप्लाई किया, ठीक है। तो इतनी कहानी आपको समझ में आ गई होगी, है ना। तो देखिए, अ, डच सबसे पहले कहाँ आए थे, भारत होते हुए कहाँ गए थे, इंडोनेशिया में। और सबसे पहले उन्होंने इंडोनेशिया के साथ ही व्यापार करना स्टार्ट किया था, है ना। इतनी बात समझ में आ गई। इसके अलावा एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, जो इनकी कंपनी थी यूनाइटेड ईस्ट इंडिया, है ना, ईस्ट इंडिया ऑफ नीदरलैंड या फिर वेरिंग दे ओस्ट इंडीसे, है ना, ये इतिहास की या फिर जितनी भी यूरोपीय कंपनियां थी, है ना, इसमें कौन-कौन थे साझेदार। देखिए, एक तो यूरो, नीदरलैंड की जो सरकार थी, ठीक है, उसके लोग होते थे, प्लस व्यापारी होते थे, है ना, प्लस आम लोग भी इस कंपनी में शेयर धारक थे, है ना। मतलब इस कंपनी के जो शेयर थे सरकार के लोगों के पास भी थे, व्यापारियों के पास भी थे और आम जनता के भी पास भी थे, ठीक है। और जो ये कंपनी थी, है ना, इतिहास में सर्वाधिक मुनाफा देने वाली कंपनी थी, है ना, जो इसके शेयर धारक थे, है ना। देखिए शेयर धारक, जो ये, अ, नीदरलैंड की कंपनी थी या फिर डचों की कंपनी थी, ये अपने शेयर धारकों को सबसे ज़्यादा मुनाफा देने वाली कंपनी रही। ये अपने शेयर धारकों को लगभग 18% रिटर्न, है ना, ब्याज के तौर पर देती थी, है ना, और लगभग 200 वर्षों तक, लगभग 200 वर्षों तक इन्होंने अपने शेयर धारकों को ये रिटर्न दिया है ना, कभी इसमें कटौती नहीं की। जब कंपनी बुरे दौर से भी गुजर रही थी तब भी वो अपने शेयर धारकों को इतना रिटर्न दे रही थी। एक प्रकार से उनका पतन के कारण में भी एक कारण ये हो जाता है, ठीक है। तो ये भी कभी क्वेश्चन बन सकता है कि ऐसी कौन सी यूरोपीय कंपनी थी जो कि अपने शेयर धारकों को सबसे ज़्यादा साझेदार के तौर पर सबसे ज़्यादा रिटर्न देती थी, तो डचों की ये कंपनी थी। तो इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। थोड़ा सा अपन रिवीजन कर लें तो फिर हम आगे चर्चा करते हैं ना, भारत में जो भी डचों ने किया वो देखते हैं। देखिए सबसे पहले मैंने आपको लोकेशन बता दी है ना, नीदरलैंड के निवासियों को ही क्या बोला जाता है, डच, जो कि भारत आए थे, है ना। सबसे पहले कब आए थे? पंद्रह सौ पंचानवे छियानवे में, है ना। जो पहला यात्री था कौन था? कॉर्नेलियस हाउटमैन, है ना। ये भी इंपॉर्टेंट है, आपको नाम याद रखना है, है ना। अपने दल के साथ भारत आया था। इसके अलावा मैंने आपको बताया कि जो जो कंपनियां भारत आई थी तो उसका क्रम ये है, सबसे पहले पुर्तगाली आए, फिर डच आए, फिर अंग्रेज आए, फिर डैनिश आए, फ्रांसीसी आए, स्वीडिश आए। यदि कभी कंपनी का पूछ ले तो कंपनी पहले अंग्रेजों की बन गई थी, बाद में डचों की बनी थी, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। इनकी जो कंपनी का नाम था वेरिंग दे ओस्ट इंडिश था, है ना, या फिर United East India Company of Netherland था, जो कि 1602 में बनी थी, ठीक है। ये ऐसी कंपनी थी, है ना, जितनी भी यूरोपीय कंपनियां रही हैं अपने साझेदारों को सबसे ज़्यादा प्रॉफिट देने वाली कंपनी रही है, ठीक है। तो इतनी बातें समझ में आ गई, हम आगे चलते हैं, है ना, और डिस्कस करते हैं, ठीक है। देखिए इसके अलावा एक चीज़ और, जो ये कंपनी थी ना, है ना, नीदरलैंड की से देश, नीदरलैंड से करीब 21 वर्षों के लिए परमिट परमिशन लेके आई थी, है ना। 21 वर्षों के लिए जो पूर्वी एशियाई देश थे, है ना, इनके साथ व्यापार करने, है ना, सैन्य कार्यवाही करने, कोई भी संधि समझौता करने का अधिकार लेकर के आई थी, क्योंकि उनको पता है कि पहले से यहाँ पर पुर्तगाली थे तो उनको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर उनसे संघर्ष भी हो सकता है, है ना, बहुत सारी संधियाँ भी करनी पड़ सकती हैं। तो एक लंबा टाइम पीरियड का समय लेकर के ये कंपनी पूर्वी देशों की ओर आई थी, है ना। तो ये बात भी आपको याद रखना है। अब चलते हैं हम आगे, अब इनका हम सफ़र देखेंगे जो इंडिया में रहा है डचों का, है ना। देखिए मैंने अभी आपको बताया कि ठीक है, जो ये सबसे पहले आए थे, है ना, यदि मैं यहाँ पर भारत का एक मैप बनाऊं, है ना, तो यहाँ पर आप देखेंगे, है ना, यहाँ पर जगह थोड़ी कम है, यहाँ पर एक देश है इंडोनेशिया, है ना, इंडोनेशिया। तो सबसे पहले जब ये आए, है ना, यूरोप से, तो भारत होते हुए ये कहाँ गए थे, ठीक है, यहाँ के व्यापारियों से मिलते हुए कहाँ गए थे, इंडोनेशिया। और अब हमेशा इनकी जो मेन केंद्र रहा है ना, जहाँ इन्होंने ज़्यादा ध्यान दिया, वो कौन सा देश था, इंडोनेशिया।
ठीक है, यहीं पर इन्होंने अपने पूर्वी एशियाई देशों का एक मुख्यालय भी बनाया था, अभी हम चर्चा करेंगे, और यहीं से वो पूरा व्यापार करते थे, है ना। मेन मतलब इनका फोकस हमेशा इंडोनेशिया रहा। ठीक है, देखिए मसालों का जो व्यापार करते थे ना वो यहाँ से करते थे, मतलब मसालों की प्राप्ति उनको इंडोनेशिया से हो जाती थी। भारत में जो उन्होंने ज़्यादा ध्यान दिया वो जो कपड़े होते थे, है ना, कपड़े, टेक्सटाइल बिजनेस या फिर आप बोले रेशम के कपड़े वगैरह, वो हम सब अभी डिस्कस करेंगे। तो कपड़ों के व्यापार में ज़्यादा ध्यान रहा डचों का भारत में, है ना, बल्कि ज़्यादा ध्यान कहाँ रहा, इंडोनेशिया में, है ना। तो स्टार्ट करते हैं क्या क्या इनकी जर्नी रही यहाँ पर, है ना। देखिए सबसे पहले अभी हमने क्या चर्चा कर ली, पंद्रह सौ पंचानवे छियानवे में ये इनका आगमन हुआ, है ना। तो जब ये पहली बार भारत आए थे ना, मैंने अभी बताया था कार्नेलियस हाउटमैन के नेतृत्व में दल आया था, है ना। तो वो यहाँ पर आए, यहाँ के पे भारत के व्यापारियों से भी मिले, फिर इंडोनेशिया चले गए, है ना। और प्रारंभिक तौर पर इन्होंने कोई कंपनी नहीं बनाई थी, है ना, सिर्फ व्यापार कर रहे थे, ठीक है। फिर 1602 में अभी मैंने आपको बताया कि इन्होंने अपनी कंपनी बनाई, है ना, ठीक है, East India Company of Netherland, है ना, ठीक है। तो 1602 में इनकी कंपनी बनी थी, ठीक है। तो 1602 से इन्होंने बढ़िया से फिर व्यापार करना स्टार्ट किया था। देखिए तो 1602 की ही घटना है। 1602 में इन्होंने, ठीक है, इंडोनेशिया का एक जगह है इंडोनेशिया, इंडोनेशिया की एक जगह है वांटम द्वीप, वांटम द्वीप, ठीक है। तो इंडोनेशिया के एक द्वीप वांटम द्वीप में, देखिए जो इंडोनेशिया देश है ना, बहुत सारे द्वीपों से मिलकर के बना है ना, द्वीपीय देश है ये। तो 1602 में जैसे ही इनकी कंपनी बनी तो इंडोनेशिया के एक द्वीप वांटम द्वीप, है ना, पर इन्होंने अधिकार कर लिया, ठीक है, और यहीं से इनकी जर्नी स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। आगे हम देखेंगे 1605 में, 1605 में मसूली पट्टनम, मसूली पट्टनम, है ना, कहाँ पर ये आंध्र प्रदेश वाला आप एरिया देखेंगे, है ना, यहाँ पर, तो यहीं पर है मसूली पट्टनम, पट्टनम, ठीक है। 1605 में मसूली पट्टनम में इन्होंने भारत में, है ना, प्रथम फैक्ट्री, ठीक है, प्रथम फैक्ट्री स्थापित की। बात समझ में आई, भारत की जो प्रथम फैक्ट्री थी वो 1605 में स्थापित की थी मसूली पट्टनम, जो कि वर्तमान में यहाँ पे आंध्र प्रदेश में है, है ना। इसके बाद हम आगे का इनका देखते हैं तो 1605 में, 1605 में ही इन्होंने इंडोनेशिया का एक द्वीप है अम्बोइना, है ना, अम्बोइना, अम्बोइना, है ना, अम्बोइना पर भी कब्जा कर लिया, है ना। मतलब देखिए ये धीरे धीरे 1602 में इनकी कंपनी बनी, है ना, इसके पहले पंद्रह सौ पंचानवे में आया, सोलह इतनी जल्दी ये द्वीप कब्जा रहे हैं ना, यहाँ पे दो द्वीप इन्होंने अभी तक कब्जा लिए और बढ़िया बहुत ते, तेज़ी से ये आगे बढ़ रहे हैं ना। तो 1605 में अम्बोइना नामक एक जगह है, वहाँ पर भी इन्होंने कब्जा कर लिया। इसके अलावा प्रमुख एक जो घटना है 1613 की, ठीक है, जाकार्ता, ठीक है, जो कि वर्तमान में कैपिटल है इंडोनेशिया की, तो जाकार्ता जो है इस पर इन्होंने अधिकार कर लिया। जाकार्ता द्वीप है जो इंडोनेशिया का, इस पर इन्होंने 1613 में अधिकार कर लिया और यहाँ पर एक इन्होंने शहर बसाया, ये इंपॉर्टेंट है, बटेविया। बटेविया, बात समझ में आई, ये आप लिख लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखिए 1613 में इन्होंने जकार्ता पर अधिकार कर लिया, जो कि आप देखेंगे वर्तमान में इंडोनेशिया की राजधानी है, है ना, तो इस पर पूरे पर अधिकार कर लिया। और वहाँ पर एक खंडहर जो एक शहर टाइप का था, वहाँ पर एक उन्होंने बढ़िया देश बनाया वेटेबिया, और इसी को इन्होंने पूर्वी जो पूर्वी पूरे एशियाई देश के साथ ये व्यापार करते थे, तो इस बटेबिया को ही इन्होंने केंद्र बनाया था, ठीक है। यहीं से ये पूरा जो पूर्वी एशियाओं देशों के साथ जो व्यापार करते थे, तो यहीं से पूरा नियंत्रित या फिर कंट्रोल करते थे। तो ये इनका इंडोनेशिया में मुख्य केंद्र था बटेविया, है ना। तो ये भी आपको याद रखना है, 1613 की घटना, है ना, इंपॉर्टेंट है। <clears throat> इसके बाद आगे चलते हैं। देखिए ये जो डेट है ना, ये सब इंपॉर्टेंट नहीं है, है ना, ये वाली डेट बस एक आपको कहानी के तौर पर बता रहा हूँ कि कैसे कैसे इन्होंने यहाँ पर काम किया और कैसे कैसे ये आगे बढ़े, है ना। देखिए ये बस आपको याद रखना, सोलह सौ पंचानवे छियानवे में आए और 1602 में कंपनी बनी। बाकी ये जो मैंने बताई 1602 में वांटम द्वीप पर कब्जा कर लिया, तो 1605 में मसूलीपट्टनम में कर लिया, है ना। ये डेट इंपॉर्टेंट नहीं है, बस थोड़ा कहानी के तौर पर आपको याद रखना कि पहले यहाँ पर आए, इंडोनेशिया में एक द्वीप कब्जा लिया, फिर यहाँ पर फैक्ट्री बनाई, फिर एक और द्वीप कब्जा लिया, फिर सोलह सौ तेरह में इंडोनेशिया की राजधानी जो वर्तमान में है जकार्ता, यहाँ पर कब्जा कर लिया, है ना। तो थोड़ा कहानी के तौर पर आपको समझना है, ठीक है, यहाँ तक ठीक है। अब देखिए सोलह सौ इकतालीस, सोलह सौ इकतालीस में एक और इम्पोर्टेंट घटना है, मलक्का। जब मैं पुर्तगालियों के बारे में पढ़ा रहा था तब भी मैंने बताया था ना, इंडोनेशिया और मलेशिया के बीच में एक छोटा सा जल निकाय है, है ना, उसे बोलते हैं मलक्का जल संधि, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे मलेशिया है और यहीं पर इंडोनेशिया है, यहाँ पर छोटी सी एक जल संधि है या फिर जल का निकाय है जहाँ से बड़े बड़े जहाज़ गुजरते हैं, है ना, और यहीं से पूरा पूर्वी एशियाई देशों का और यहाँ से जो कनेक्शन है, है ना, जहाज़ों का, तो ये एक मलक्का स्टेट या मलक्का की जल जनसंधि से होता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट इम्पोर्टेंस रखती है ये जल संधि व्यापार के दृष्टिकोण से, है ना। तो 1641 में मलक्का पर भी इन्होंने कब्जा कर लिया, है ना। पुर्तगालियों के बारे में पढ़ा था तब भी मैंने आपको बताया था, ठीक है। तो 1641 में मलक्का पर भी इनका कब्जा हो गया, ठीक है। और सोलह सौ अंठावन में सीलोन, सीलोन समझते हैं श्रीलंका, ठीक है, भारत के नीचे है जो, जो भारत का यदि आप मैप देखेंगे तो फ्री में श्रीलंका मिलता है ना, यहाँ आप देखेंगे इस प्रकार से, ठीक है। तो इस पर भी इन्होंने सोलह सौ अंठावन में, सोचिए आप ये कितनी तीव्र गति से आगे बढ़ रहे थे, सिर्फ सोलह सौ, पंद्रह सौ पंचानवे में आए थे, है ना, और सोलह सौ दो में इनकी फैक्ट्री बनी थी, और लगभग आप देखिए पचास साठ वर्षों में इन्होंने कितनी बड़ी बड़ी जगहों पर कब्जे कर लिए, है ना। मलक्का कंट्रोल में कर लिया, जो कि इतना बड़ा उस टाइम पे व्यापार की दृष्टि से जगह थी, है ना। सीलोन श्रीलंका पर कब्जा कर लिया, जकार्ता पर कब्जा कर लिया, तो बहुत ही तीव्र गति से ये आगे बढ़ रहे थे, है ना। और काफ़ी इनकी नेवी वगैरह भी बहुत ज़्यादा, जो पुर्तगाली थे, है ना, जब भी ये आए तो पुर्तगालियों का व्यापार भी धीरे धीरे ठप्प होने लगा, क्योंकि इनकी नेवी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग थी, है ना, पुर्तगालियों के कंपैरिजन में। ये आए ही उस पूरी तैयारी से थे, है ना, क्योंकि उनको पता है कि हम जब वहाँ जाएंगे तो पुर्तगालियों से सीधे, पुर्तगालियों के साथ हमें सॉरी सीधे टक्कर देखने को मिलेगी। क्योंकि मैंने आपको बताया था पुर्तगालियों के बारे में जब पढ़ा था तो उनका जो पूरा हिंद महासागर है उस पर उन्होंने कंट्रोल करके रखा था, है ना। तो एक ही रास्ता था डचों का यहाँ पर सक्सेस होने का कि वो अपनी नेवी को स्ट्रॉन्ग करें और पुर्तगालियों को यहाँ पर पराजित करें, है ना। तो सोलह सौ अंठावन में सीलोन श्रीलंका पर भी इन्होंने कब्जा कर लिया, है ना। अब आगे देखते हैं। अब देखिए इन्होंने भारत में एक जो अपना केंद्र बनाया था, है ना, एक प्रकार से देखें तो मुख्यालय बनाया था, तो वो बनाया था पुलिकट को, पुलिकट को, है ना, पुलिकट को भारत में अपना केंद्र बनाया था, ठीक है। और ये केंद्र कब से कब तक रहा, सोलह से दस से, है ना, सोलह सौ दस से सोलह सौ नब्बे तक। बात समझ में आई? देखिए अब यहाँ पे एक चीज़ समझिए, मैंने अभी आपको बताया बटेविया, जो बटेविया जब जिन्होंने जकार्ता पर अधिकार कर लिया था तो बटेविया सॉरी बटेविया एक शहर बसाया था और उसको संपूर्ण जो यहाँ पर ये व्यापार कर रहे थे ना पूर्वी एशियाई देशों से, तो उसका संपूर्ण केंद्र क्या था, बटेविया, ठीक है, जो कि इंडोनेशिया में था। लेकिन भारत में जो केंद्र इन्होंने बनाया था ना, पुलिकट में बनाया था अपना, है ना। तो ये सोलह सौ दस से सोलह सौ नब्बे तक था। अभी हम चर्चा करेंगे कि सोलह सौ नब्बे के बाद ये चेंज हो गया था, ये हो गया था नागपट्टम, है ना, नागपट्टम, ठीक है। सोलह सौ नब्बे में ये जो केंद्र था, इनका मुख्यालय था, वो चेंज हो गया था, नागपट्टनम हो गया था, पट्टनम, ठीक है। लेकिन पहले क्या था, करीब ये आप देखेंगे अस्सी वर्ष तक था पुलिकट। अब उन्होंने पुलिकट में क्या क्या किया था आप ये थोड़ा समझ लीजिए, है ना, ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टिकोण से। देखिए पुलिकट में सबसे पहले इन्होंने ना अपना एक बारूद का कारखाना बनाया, यहाँ पे बारूद बनाते थे। क्या बनाते थे? बारूद बनाते थे। इसके अलावा क्या करते थे, इसके अलावा इन, इन्होंने स्वर्ण मुद्रा, स्वर्ण मुद्रा को ढालना शुरू किया, ढालना, है ना। ये स्वर्ण मुद्रा को ढालते थे, है ना। इसके लिए इन्होंने क्या बनाई थी, टकसाल। टकसाल में क्या होता है, यही होता है ना, मुद्रा या फिर और भी जो होते हैं, क्या कहते हैं, कॉइन वगैरह बनते हैं ना, टकसाल में ही बनते हैं। तो स्वर्ण मुद्रा को बड़ी मात्रा में इन्होंने ढाला, ठीक है, टकसाल बनाई उसके लिए, ठीक है, जिसको ये क्या बोलते थे, पैगोडा, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है। तो बड़ी मात्रा में उन्होंने स्वर्ण मुद्रा भी ढाली, कहाँ पर बनाया था ये, है ना, पुलिकट में ही बता रहा हूँ मैं ये, ठीक है। ये नागपट्टनम अभी आप भूल जाइए, कंफ्यूज होंगे। देखिए मैंने क्या बताया अभी, मैंने बताया कि पुलिकट को इन्होंने भारत में अपना केंद्र बनाया 1610 से लगभग 1690 तक, है ना, ठीक है। तो यहाँ पर इन्होंने क्या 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 काम किए देखिए, ठीक है। इन्होंने यहाँ पे बारूद का निर्माण स्टार्ट किया। इसके अलावा वस्त्र का यहाँ पे व्यापार करते थे ये, ठीक है। वस्त्र, बारूद और स्वर्ण मुद्रा ढालने के लिए एक टकसाल बनाई, है ना, जिसको ये पैगोडा बोलते थे स्वर्ण मुद्रा को, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इतनी चीज़ें आपको हो गई। और 1690 में मैंने आपको बता दिया कि नागपट्टनम इन्होंने अपना केंद्र बना लिया था। इतनी चीज़ें क्लियर है, है ना। कोई देखिए बहुत ज़्यादा नहीं है, यहाँ से क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा बनेंगे नहीं, जो जो बनेंगे मैं बता बताते जा रहा हूँ, है ना। ये आपको याद रखना, पुलिकट केंद्र बनाया था। इसके अलावा सबसे पहले मसूलीपट्टनम में इन्होंने अपनी फैक्ट्री स्थापित की थी, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है ना। एक वटेविया नामक जगह थी इंडोनेशिया में, जहाँ पर इन्होंने संपूर्ण पूर्वी एशियाई देशों का जहाँ पर केंद्र था, जहाँ से पूरा व्यापार करते थे, कंट्रोल करते थे, है ना। इसके अलावा देखिए इतना सब कुछ इन्होंने तेज़ी से ये कर रहे थे, तो व्यापार में बहुत आगे थे ये, अंग्रेजों से भी आगे थे, है ना। देखिए सोलह सौ सत्रह सौ पचास तक, है ना, 1750 तक इन्होंने लगभग 39% है ना, 39% एरिया कवर कर लिया था भारत का, है ना। तो काफ़ी तीव्र गति से आगे बढ़ रहे, बढ़ रहे थे और अंग्रेजों से भी आगे थे व्यापार में, है ना। तो आपको ये सारी चीज़ें याद रखनी है। अब और आगे हम चीज़ें डिस्कस करते हैं। इसके अलावा देखिए भारत में कौन-कौन से इनके केंद्र थे वो और हम देख लेते हैं ना, भारत में कहाँ-कहाँ व्यापार कर रहे थे। देखिए यहाँ पर गुजरात में है सूरत, है ना, सूरत में इनका केंद्र था। इसके अलावा यहाँ पर कोचीन है, ठीक है, कोचीन है, ठीक है, कन्नौर है, ठीक है, ये सारे पुर्तगालियों के भी पास थे जो छीन लिए थे उनसे, ठीक है। इसके अलावा आप देखेंगे यहाँ पर बंगाल वाला एरिया है, है ना, तो बंगाल में एक जगह है कासिम बाजार, ठीक है, कासिम बाजार, इन्होंने यहाँ पर रेशम चक्री लगाई थी, ठीक है। तो यहाँ पर ये रेशम बनाते थे, ठीक है, रेशम चक्री लगाई थी, रेशम चक्री, ठीक है। कहा जाता है कि ये रेशम चक्री लगाई थी और यहाँ पर करीब तीन हज़ार लोग कार्य काम करते थे, ठीक है, और काफ़ी ज़्यादा यहाँ से ये बंगाल से मुनाफा कमाते थे, ठीक है, कासिम बाज़ार में। तो ये भी आपको याद रखना है, कासिम बाज़ार में उन्होंने चक्री लगाई थी, ठीक है। इसके अलावा चिनसुरा, बंगाल में ही एक जगह थी चिनसुरा, ठीक है, यहाँ पर भी इन्होंने अपना केंद्र बनाया था, ठीक है। एक ही कासिम बाजार हो गया। इसके अलावा उड़ीसा है यहाँ पर, यहाँ पर एक है बालासोर, बालासोर, तो यहाँ पर भी इनका केंद्र था, है ना। मसूलीपट्टनम मैंने आपको बता दिया, यहाँ पर नागपट्टनम भी, नागपट्टनम भी था, ठीक है, जो कि इनका बाद में केंद्र बन गया था, है ना। इसके अलावा यहाँ पर पटना, ठीक है, पटना बिहार, है ना, यहाँ पर भी इनका केंद्र था, ठीक है। तो ऐसे इनके काफ़ी सारे, कोचीन कन्नौर हो गया, है ना, सूरत हो गया, तो ऐसे काफ़ी सारे यहाँ पर इनके ये मैन मैन मैंने आपको बता दिए, काफ़ी सारे यहाँ पर इनके केंद्र थे, ठीक है, जहाँ पर इनका व्यापार बढ़िया से चल रहा था, ठीक है। लेकिन आगे हम यदि बात करें तो सत्रह सौ उनसठ में, है ना, सत्रह सौ उनसठ में इनका अंग्रेजों के साथ एक युद्ध हुआ था, वेदरा का युद्ध, वेदरा का युद्ध, ठीक है। वेदरा के युद्ध में इनकी पराजय हो जाती है अंग्रेजों से ना। अंग्रेजों की ओर से प्रतिनिधित्व किसने किया था? रॉबर्ट क्लाइव ने, है ना। ये हम आगे चर्चा करेंगे जब अंग्रेजों के बारे में पढ़ेंगे। रॉबर्ट क्लाइव ने इसमें प्रतिनिधित्व किया था वेदरा के युद्ध में, ठीक है। तो सत्रह सौ उनसठ में जब ये हारे हैं ना अंग्रेजों से, तो काफ़ी सारी फिर इन्होंने इन पर चीज़ें थोपी गई है ना, और इनको यहाँ पर सेना वैना रखने से मना कर दिया, सिर्फ यहाँ पर ये थोड़ी बहुत व्यापार कर सकते थे, ठीक है। तो सेना वैना नहीं रख सकते थे, और जब ये हार गए तो सिर्फ यहाँ पर व्यापार इकाई के रूप, व्यापारिक इकाई के रूप में रह गए, ठीक है। लेकिन सत्रह सौ पंचानवे में, सत्रह सौ पंचानवे में, ठीक है, जितने भी मैक्सिमम ये इकाइयाँ थी जहाँ जहाँ पर मैंने ये बताया भारत में व्यापार कर रहे थे, तो अंग्रेज़ों ने इनसे, अंग्रेज़ों ने इनसे छीन ली, ठीक है। तो सत्रह सौ पंचानवे, देखिए हार तो ये सत्रह सौ उनसठ में ही गए थे, है ना, लेकिन कुछ व्यापार कर रहे थे, इनका व्यापार चल रहा था, लेकिन सत्रह सौ उनसठ में इनके, इनसे अंग्रेज़ों ने सारी जगह ये इकाइयाँ थी जितनी भी छीन ली और इनका यहाँ से सफाया हो गया और ये फिर इंडोनेशिया चले गए। देखिए मैंने पहले बताया था कि डचों का जो मेन उद्देश्य था या फिर उनका फोकस था वो हमेशा इंडोनेशिया रहा है ना। भारत पर जो भी व्यापार करते थे वो इन जगहों पर, ठीक है, तो उतना ज़्यादा ध्यान नहीं दिया इन्होंने, है ना। और जो भी मेन व्यापार था इनका मसालों का नहीं था, कपड़ों का था, है ना। तो ये मैंने सारी चीज़ें आपको बता भी दी, ठीक है। तो सत्रह सौ पंचानवे में अंग्रेजों ने सारी चीज़ें यहाँ से छीन ली और ये फिर यहाँ से चले गए। ठीक है, तो ये थी इसकी डचों की कहानी। बहुत ज़्यादा यहाँ से क्वेश्चन बनते नहीं है। क्वेश्चन जैसे वेदरा का युद्ध है, है ना, इसके अलावा इनकी जो पहली यहाँ पे फैक्ट्री बनी थी 1605 में, यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है, है ना। जो पूरा एशिया का ये कंट्रोल करते थे, है ना, वॉन्टम वटेविया, ठीक है, यहाँ ये इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा पुलिकट को इन्होंने केंद्र बनाया था करीब 80 वर्षों तक, है ना। पहला जो यात्री था कार्नेलियस हाउटमैन, ये है ना। तो ये कुछ चार छोटे छोटे क्वेश्चन बनते हैं ना, ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ से बनते नहीं हैं। तो इतनी चीज़ें ही हमें यहाँ पर पढ़नी है, है ना। एक बार हम रिवीजन कर लेते हैं फटाक से और फिर आज का लेक्चर ख़त्म करते हैं। देखिए, सबसे पहले हमने डचों में पढ़ा कि जो डच थे, है ना, जो यूरोप में एक देश है नीदरलैंड, नीदरलैंड की कैपिटल क्या है, एम्स्टर्डम, है ना। तो वहाँ पर ये निवासी थे, है ना। प्रारंभिक तौर पर ये पुर्तगाल के साथ व्यापार करते थे, लेकिन धीरे धीरे इन्होंने खुद को स्ट्रॉन्ग किया, अपनी नेवी को स्ट्रॉन्ग किया और ये भारत की ओर आए। और सबसे पहले कहाँ गए, इंडोनेशिया गए, है ना। और इंडोनेशिया से इन्होंने व्यापार अपना स्टार्ट किया। धीरे धीरे एक एक द्वीप इन्होंने अपने कब्जे में लिया, है ना। जकार्ता को जीता, फिर वहाँ पर एक वांट क्या वटेबिया नामक जो जगह थी, है ना, उसको केंद्र बनाया, ठीक है। कुछ कुछ भारत में आप देखेंगे तो मसूलीपट्टनम में अपनी पहली फैक्ट्री स्टा, स्टार्ट की, है ना। जकार्ता को जीता और वहाँ पर बटेविया एक शहर बसाया। उसके बाद मलक्का स्टेट जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, है ना, व्यापार की दृष्टि से, उस पर भी 1641 पर कब्जा कर लिया। सोलह में श्रीलंका को जीत लिया, है ना। आगे पुलिकट को भारत में अपना केंद्र बनाया, जहाँ पर ये बारूद बनाते थे, वस्त्र बनाते थे और स्वर्ण मुद्रा को ढालते थे, जिसे ये पैगोडा बोलते थे, है ना। ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। इसके अलावा भारत में इनके जो प्रमुख व्यापारिक केंद्र थे, जो मैंने सारे आपको बता दिया, चिंसुरा हो गया, कासिम बाजार हो गया, है ना, बालानौर हो गया, मसूलीपट्टनम हो गया, नागपट्टनम हो गया, कोचीन हो गया, कन्नौर हो गया, सूरत हो गया, पटना हो गया, ये सारे केंद्र यहाँ पर थे। लेकिन सत्रह सौ उनसठ में अंग्रेजों के साथ इनका युद्ध होता है, वेदरा का युद्ध, और ये हार जाते हैं युद्ध में और यहाँ पर सिर्फ थोड़ी बहुत व्यापारिक इकाई के रूप में रह जाते हैं। लेकिन सत्रह सौ पंचानवे में, है ना, अंग्रेजों अंग्रेज इनसे ये जो इनकी व्यापारिक इकाइयाँ थी वो भी छीन लेते हैं और इस प्रकार से डचों का यहाँ पर पूर्णतः अंत हो जाता है। तो इतनी ही चीज़ें हमें पढ़ना थी डचों के बारे में, है ना। सारी चीज़ें हमने लगभग कवर कर ली हैं। यदि आपको दोस्तों कोई भी डाउट हो होता है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में जुड़ सकते हैं। इसके अलावा मेरे फेसबुक पेज, इंस्टाग्राम पेज में भी जा कर के जुड़ सकते हैं। आज के लिए इतना ही, है ना। आप हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद, अपना ख्याल रखें।